नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मैं स्वागत करना चाहूँगा आपके अपने YouTube channel stock experts में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे LIC के आईपीओ के बारे में, यानी कि life insurance corporation of India के आईपीओ के बारे में। दोस्तों, ये सबसे बजिंग आईपीओ रहा है, यानी कि अगर हम देखें तो इससे रिलेटेड दोस्तों काफ़ी सारी चर्चाएँ हो रही हैं। काफ़ी लोग इससे रिलेटेड दोस्तों इंटरेस्टेड भी हैं, इसमें इन्वेस्ट करने के लिए काफ़ी लोग तैयार हैं। साथ ही साथ अगर हम देखें रिटेल इन्वेस्टर तो इनमें उत्साह बहुत है दोस्तों इसमें इन्वेस्ट करने के लिए, LIC के आईपीओ में इन्वेस्ट करने के लिए। इसी से रिलेटेड दोस्तों जो भी latest news है, जो भी चीज़ें होने वाली है LIC के आईपीओ से रिलेटेड, हर एक चीज़ आज के इस वीडियो में हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो ये वीडियो दोस्तों काफ़ी अच्छा हो सकता है। उससे पहले अगर आप अगर हमारे चैनल पर नए होंगे तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो लाइक ज़रूर कीजिएगा। और दोस्तों अंत में अगर आपको कोई क्वेश्चन होगा तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के हमसे पूछिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस आईपीओ से रिलेटेड दोस्तों। आईपीओ डिटेल में हम बात करेंगे LIC के बारे में। सबसे पहले दोस्तों अगर आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे तो LIC का लोगो आपके सामने है, life insurance corporation of India. और दोस्तों यहाँ पे मुझे आपको बताने की ज़रूरत है नहीं, इंश्योरेंस कंपनी में इंडिया की दोस्तों सबसे बड़ी कंपनी मानी जाती है LIC. और अगर हम देखें दोस्तों इसके आईपीओ आने बाद इंडिया की भी ये सबसे बड़ी कंपनी हो सकती है। और दोस्तों ये रिलायंस को भी पीछे छोड़ भी सकती है। यहाँ पे अगर हम देखें तो रिलायंस को जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो अभी तक का साढ़े तेरह लाख करोड़ के आसपास है, यानी कि thirteen point five lakh crore rupees के आसपास। और मे भी दोस्तों LIC उसे भी बीट कर सकता है। और ये कैसा होगा दोस्तों ये भी हम आज के इस वीडियो में देखेंगे। वेल, LIC की बात करें दोस्तों तो ये डायरेक्टली इसे स्टेट गवर्नमेंट, यानी कि अगर हम देखें सेंट्रल गवर्नमेंट दोस्तों, जिसे हम सेंट्रल गवर्नमेंट कहते हैं, यानी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ओन करती है। हंड्रेड परसेंट गवर्नमेंट का स्टेक है। और LIC के आईपीओ के पीछे का दोस्तों अगर मैं आपको रीज़न बताऊं तो प्राइवेटाइजेशन है, डिसइन्वेस्टमेंट है। गवर्नमेंट ने दोस्तों कुछ टारगेट्स रखे थे इस फाइनेंशियल बजट में और उसी से रिलेटेड दोस्तों उसे मीट करने के लिए यहाँ पे प्राइवेटाइजेशन के ज़रिए दोस्तों आईपीओज लाए जा रहे हैं। इसी में LIC भी शामिल है। और LIC का दोस्तों ऐसा माना जा रहा है कि ये इंडिया का सबसे बड़ा आईपीओ साबित हो सकता है। वेल, इससे पहले कोल इंडिया माना जाता था, जिसकी दोस्तों आईपीओ की प्राइस लगभग साढ़े पंद्रह हज़ार करोड़ के आसपास थी। और LIC IPO दोस्तों अगर हम देखें तो लगभग नब्बे हज़ार करोड़ से लेके एक लाख करोड़ के बीच में हो सकता है। यहाँ पे अगर मैं आपको थोड़ा बहुत डिटेल में बताऊँ तो LIC में दोस्तों hundred percent government of India own करती है। इसमें से अगर हम देखें तो लगभग सिक्स टू सेवन परसेंट के आसपास की बात हो रही है जो कि यहाँ पे आईपीओ में लिस्टिंग होगी।
Six to seven percent stake दोस्तों यहाँ पे आईपीओ में लिस्ट किया जाएगा, मैक्सिमम टेन परसेंट भी किया जा सकता है। और ये टेन परसेंट की कीमत दोस्तों लगभग नब्बे हज़ार से एक लाख करोड़ के आसपास हो सकती है। और अगर दोस्तों ऐसा होता है, LIC का आईपीओ सक्सेसफुल होता है, तो इस हिसाब से LIC का दोस्तों जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो पंद्रह लाख करोड़ रुपए पार कर जाएगा और ये इंडिया की दोस्तों सबसे बड़ी कंपनी बन जाएगी फाइनेंशियल सेक्टर में। और अलग सेक्टर में देखें तो भी दोस्तों LIC बहुत बड़ी कंपनी बन जाएगी। और इससे दोस्तों अगर हम देखें तो इनडायरेक्टली या डायरेक्टली गवर्नमेंट को ही फ़ायदा है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को ही फ़ायदा है। साथ ही साथ इसमें जो पॉलिसी होल्ड करते हैं उनके लिए भी दोस्तों काफ़ी अच्छी न्यूज़ है। यहाँ पे अगर हम देखें तो LIC का जो आईपीओ आने वाला है उनमें टेन परसेंट के आसपास दोस्तों लगभग रिजर्वेशन होगा। LIC के जो इंश्योरेंस जो होल्ड करते हैं उनके लिए दोस्तों लगभग दस परसेंट के आसपास यहाँ पे रिजर्वेशन हो सकता है। और LIC में अगर हम देखें दोस्तों तो काफ़ी लोग इसमें इन्वेस्ट करने के लिए तैयार हैं। तो यहाँ पे दोस्तों कोई शक नहीं है कि LIC का आईपीओ सबसे बड़ा आईपीओ बनने वाला है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो जिसके पास भी दोस्तों इसके शेयर्स आएंगे उसके शेयर दोस्तों लगभग दोस्तों कुछ महीनों में ही दोगुने प्राइस पे पहुँच जाएंगे। लगभग दोस्तों ये दो से तीन गुना रिटर्न दे सकता है अपने लिस्टिंग डेट पे। और उसके आगे भी अगर हम देखें तो LIC दोस्तों नेवर एंडिंग कंपनी है, कभी कभी बंद होने वाली कंपनी है नहीं। इसके पीछे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का सपोर्ट है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो जो भी दोस्तों LIC के शेयर को होल्ड करेगा उसके लिए तो काफ़ी अच्छी बात होगी ही होगी। वेल, आ जाते हैं हम कुछ लेटेस्ट अपडेट से रिलेटेड जो कि अपडेट्स आ रहे हैं। यहाँ पे सबसे पहले अपडेट जो आ रही है दोस्तों वो ये है कि यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अलाउ कर सकती है फॉरेन इन्वेस्टर्स को यानी एफआईआई को लगभग LIC के आईपीओ में 20 परसेंट तक अपडेट करने, 20 परसेंट तक हिस्सा ओन करने के लिए। यानी कि अगर हम देखें लगभग अगर एक लाख करोड़ का दोस्तों आईपीओ होता है तो उसमें ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ रुपीस के आसपास एफआईआई इन्वेस्ट कर सकते हैं, यानी कि फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर। लेकिन यहाँ पे दोस्तों दूसरा अपडेट ये भी आ रहा है कि चाइनीज़ फॉरेन इन्वेस्टर्स यहाँ पे अब यहाँ पे इन्वेस्ट नहीं कर सकते हैं, यानी कि दो यानी कि दोस्तों जो चाइना से आते हैं उन उनके इन्वेस्टर्स LIC के आईपीओ में इन्वेस्ट नहीं कर पाएंगे। दूसरे अगर हम बात करें यहाँ पे कोटक महिंद्रा बैंक, सिटी ग्रुप, यहाँ पे दस दोस्तों सिलेक्ट किए गए हैं मर्चेंट बैंकर्स जो कि LIC का आईपीओ हैंडल करने वाले हैं। और जैसे कि आपको पता है दोस्तों LIC का आईपीओ सबसे बड़ा आईपीओ होने वाला है, तो इसीलिए दोस्तों यहाँ पे दस मर्चेंट बैंक ऐसे हैं जो LIC का आईपीओ यहाँ पे हैंडल आउट करने वाले हैं, जिसमें बड़े-बड़े नाम शामिल है। अगर मैं आपको उन बड़े नामों में से बताऊं तो Goldman Sachs, City Group, Kotak Mahindra bank, SBI, ऐसे दोस्तों बड़े-बड़े नाम हैं जो कि यहाँ इस आईपीओ को संभालने वाले हैं। साथ ही साथ दोस्तों अभी कुछ दिनों पहले ही जी न्यूज़ के एक इंटरव्यू में एमडी यहाँ पे जो है LIC के मुकेश गुप्ता, उन्होंने यहाँ पे LIC का दोस्तों प्रॉफिट शो किया था, जिसमें उन्होंने बताया था कि लगभग अप्रैल से अगस्त में लेके LIC को लगभग इक्कीस हज़ार करोड़ के आसपास का प्रॉफिट हुआ है।
यानी कि अगर हम देखें दोस्तों LIC एक प्रॉफिटेबल बिजनेस है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के लिए। और पिछले साल की अगर हम बात करें तो LIC को लगभग 35,000 करोड़ रुपीस के आसपास प्रॉफिट हुआ था और इस साल इसे भी ये बीट कर सकते हैं, क्योंकि अगर हम देखें तो चार से पाँच महीनों में लगभग इन्हें इक्कीस हज़ार करोड़ के आसपास का प्रॉफिट बुक किया है कंपनी ने। सो ये भी काफ़ी अच्छी बात हमें नज़र आ रही है और ये LIC के आईपीओ को दोस्तों काफ़ी अच्छे तरीके से बढ़ा देगा, जिसमें इंटरेस्ट अगर हम देखें रिटेल इन्वेस्टर का काफ़ी ज़्यादा होगा, तो ओवर बुकिंग तो ऑलरेडी होने वाली है यहाँ पे। यही सब दोस्तों लेटेस्ट अपडेट्स हैं LIC के आईपीओ को लेके। लेकिन यहाँ पे दोस्तों बात ये है कि LIC का आईपीओ आएगा कब। सो यहाँ पे दोस्तों अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि मे बी नवंबर दिसंबर में LIC का आईपीओ आ सकता है, यानी कि आने वाले दो तीन महीनों में, या may be government of India इसे फरवरी या मार्च में दोस्तों अप्लाई कर सकती है, क्योंकि फाइनेंशियल अगर हम देखें फाइनेंशियल ईयर जो ख़त्म होता है वो अप्रैल के बीच में होता है, अप्रैल के बाद अप्रैल थर्टी फर्स्ट के आसपास दोस्तों। और उससे पहले गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का टारगेट है डिसइन्वेस्टमेंट का, जो कि दो लाख करोड़ के आसपास का है। और इसमें LIC का आईपीओ दोस्तों सबसे ज़्यादा हेल्प करने वाला है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, तो एक लाख करोड़ के आसपास तो दोस्तों LIC ही डिसइन्वेस्टमेंट का दोस्तों सबसे बड़ा ज़रिया बन जाएगा। सो इसीलिए मे बी अभी कुछ महीनों में ही LIC का आईपीओ आ जाएगा। और यहाँ पे दोस्तों डीआरएचपी भी फाइल होने वाली है जल्द ही सीबी में। लेकिन यहाँ पे दोस्तों एक क्वेश्चन और आता है, अकॉर्डिंग टू सीबी रूल कोई भी कंपनी दोस्तों, कोई भी कंपनी के प्रमोटर किसी भी कंपनी में जो कि मार्केट में लिस्ट है उसमें 75% से ज़्यादा ओन नहीं कर सकते हैं। और LIC के दोस्तों अगर हम बात करें तो इसमें 100% गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ओन करती है। और अगर इसका 10% दोस्तों यहाँ पे लाया जाता है मार्केट में तो भी फिर भी यहाँ पे अगर हम देखें तो 90% के आसपास भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया होल्ड करेगी। सो मे बी क्या गवर्नमेंट आगे अपने स्टेक सेल आउट करेगी 15% के आसपास, 15 टू 20%, क्योंकि दोस्तों सीबी का रूल ही ये है कि कोई भी प्रमोटर हो जो भी मार्केट में लिस्टेड कंपनी है उसमें 75% से ज़्यादा ओन नहीं कर सकते हैं। तो ये भी यहाँ पे है। वेल, इससे रिलेटेड दोस्तों हमारे भी मन में दो तीन क्वेश्चंस है, इसे भी हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे आने वाले वीडियो में। अगर इसका आंसर दोस्तों आपको पता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। आप भी दोस्तों कुछ क्वेश्चन पूछ सकते हैं। यही लेटेस्ट अपडेट्स थी जो कि LIC के आईपीओ से रिलेटेड आई थी। हमें आशा है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आपने LIC का दोस्तों होल्ड किया है पॉलिसी कोई तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, अच्छा लगता है। इसी के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद।